नमस्कार, निउस रूम पोस्ट में आप सभी का स्वागत है, मैं आपके साथ कुनाल दुनिया की सबसे उची चोटी, माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई बड़े बड़ों के बस की बात नहीं होती है कई बार लोग इसकी चढ़ाई करते हुए अपनी जान तक गवा देते हैं इस खतरनाख ट्रैक के लिए सबसे पहले आपको महिनों के ट्रेनिंग लेनी पड़ती है फिर कहीं जाकर आपको इसके लिए पर्मिशन मिलती है तो चलिए आज हम आपको एक ऐसे ही सक्ष के कहानी बताएंगे जिसके दोनों पैर नहीं है और हाथों में साथ उंगलिया नहीं है इसके बावजूद इस सक्ष ने एवरेश की कटिन चढ़ाई पूरी कर ली और दुनिया में दिखा दिया कि मुश्किले कैसी भी हो निडर और निर्भीक होके अपने लक्ष की ओर बढ़ना चाहिए तो हम जिस आदमी की बात कर रहे हैं उसका नाम है एंडिया लैंफ्री एंडिया साल 2015 में जब 29 साल के थे तब एक बिमारी के कारण उन्हें अपने दोनों पैर और हाथों की साथ उंगलियां गवानी पड़ी थी इस दोरान वो इतने गंभीर रूप से बिमार हो गए थे कि उन्हें साथ महीनों तक हॉस्पिटल में रहना पड़ा था और इन साथ महीनों में दो महीने तो ऐसे थे जब वो कोमा में थे एंडिया लेंफ्री उन लोगों में से हैं चो कभी हार नहीं मानते हैं और स्थिती कोई भी हो वो उसे लड़ना जानते हैं दुनिया को जब लग रहा था कि एंड्रिया अब कुछ नहीं कर पाएंगे तो एंड्रिया लैंफरी स्प्रिंटर बनने का ख़ाब देख रहे थे। उन्होंने अपना सपना पूरा भी किया और 2016-18 के वर्ल्ड पैरा एथलेट चैंपियन में मैंडल भी जीते। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मताबिक एंड्रिया लैंफरी एवरेश्ट पर चढ़ाई करने वाले दुनिया के पहले ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जो कई अंगों से दिव्यांग हैं अंग्रेजी में इसे मल्टिपल एंप्यूट कहते हैं हाला कि इससे पहले भी कई दिव्यांगों ने एवरेश्ट की चढ़ाई की है लेकिन मल्टिपल अंगों से दिव्यांग के मामले में एंड्री लैंफरी दुनिया के पहले व्यक्ति हैं तो ये हैं वो जाबाज जिसने अपनी जिद के आगे दुनिया की सबसे उची चो हो सबस्पी जिद का जिव्यांगों की पुमाद की चो मुझे लिए अभाई की ठाला की दिव्यांगों की रहांगों।